स्वागत है सभी का rasu ki rasoi में। तो आ गए हैं सर्दियों के स्पेशल आंवला, जो कि सर्दियों में बहुत ही फ़ायदा करता है। तो रखेंगे हम इसका अचार, वो भी बिल्कुल कम मसाले में, इतना अच्छा कि आपने अगर एक बार रख लिया तो आप हर बार ऐसा ही अचार रखेंगे, जो कि सबको बहुत ही पसंद आएगा। तो इन्हें उबाल लेते हैं, डालेंगे एक गिलास पानी, इसमें डालेंगे हल्दी। बस हल्दी, एक गिलास पानी, नमक नहीं डालना है इसमें, बस उबाल लेंगे। ये आठ से दस मिनट में उबल जाते हैं। आप चाहो तो इन्हें पहले काट के भी उबाल सकते हैं या ऐसे भी उबाल सकते हैं। ऐसे उबालने में बहुत ही आसानी रहती है। तो ये देखिए आंवले उबल चुके हैं। अब करते हैं इनका मसाला तैयार। जब तक ये ठंडे होंगे जब तक लिया है नमक एक कटोरी, लाल मिर्च पाउडर और ये मेथी दाना जो मसाले में डालते हैं ना मेथी दाना, यही वाला लेना है मेथी दाना। इसे भूंज के पीस लेंगे। तो हमारे पास पहले से ही पिसा हुआ रखा है, भुंजा हुआ, तो हम ये अलग करके भुंजा वाला पिसा हुआ ले लेंगे। तो ये देखिए हमने पहले से इसे पीस के रखा था। तो आपको बस मेथी दाना ही डालना है और कोई आपको ना सौंफ, काली मिर्च और कुछ भी नहीं डालना। ये बहुत ही फ़ायदा करता है, इसे बुज़ुर्ग लोग भी खा सकते हैं आराम से। ऐसे आंवला नुकसान करने लगता है ना, खटाई होती है उसमें, तो मेथी से आंवला नुकसान नहीं करता। ये देखिए आंवले ठंडे हो चुके थे तो हम इसे तोड़ लेंगे। देखिए कितने आराम से इसकी गोही निकल जाएगी और कली कली आंवले के निकाल लेंगे, आपको जैसे भी रखने हो। तो ये देखिए सारी आंवले की कलियां निकाल ली हैं। आप चाहो तो चाकू से भी काट सकते हैं। अब डालेंगे इसमें सरसों का तेल। आप अचार सरसों के तेल में ही रखिए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए हम तेल को मिक्स कर लेंगे। इसमें अब डालेंगे इसमें मसाला। इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। हल्दी तो पहले भी डाल दी थी, तो थोड़ी सी हल्दी डालनी है, मिर्च पाउडर और मेथी पिसी हुई। आप एक बार इस तरीके से अचार रखना, देखना सभी को घर में बहुत पसंद आएगा। अब डालेंगे नमक। अचार में हमेशा नमक थोड़ा ज़्यादा ही डाला जाता है, जिससे अचार ख़राब भी नहीं होता है और अच्छा भी लगता है। आप इस अचार सालों साल तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये कभी ख़राब नहीं होगा। तो ये देखिए हमारा अचार रख चुका है। वैसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें मसाला सब कहीं अच्छे से चिपक जाए आंवले में। ये देखिए अचार रख चुका है। अब इसे भर के रख देंगे डिब्बे में। तो ये अचार की रेसिपी हमारी बुआ दादी की है। हमारे दादाजी थे तो वो अचार नहीं खा पाते थे कच्चे आंवला का, तो वो उबाल के रख देती थी और इसमें डाल देती थी मेथी। मेथी से आंवला नुकसान भी नहीं करता था। बुजुर्ग लोगों को आंवला भी नुकसान करने लगता है, उसमें खटाई होती है, तो इस प्रकार से वो आंवला रख देती थी। तो हमारे दादाजी aavle ka achar का आनंद ले पाते थे, उन्हें बहुत ही अच्छा लगता था। और समझो हमारी बुआ आ गई घर पे तो अचार तो बचना ही नहीं है, दो दिन में ही गायब हो जाता था। तो आपको हमारे अचार की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को like and subscribe कर दीजिए और आप भी रखिए ऐसा ही अचार और खिलाइए बूढ़े बुजुर्ग बच्चों को, सभी को, जो कि सर्दियों में बहुत ही फ़ायदा करता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।